जै जै श्री राम जै जै हनुमा भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर तसंग आता है सुन्दर कांड का जी हां यह सुन्दर कांड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने सुन्ने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ की साथ हनुमान जी और प्रभूश्री राम जी की क्रिपाएं फ्राप्त होती है तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवानी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बोलिये श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर मा सीता को खोजते खोजते श्री हनुमान जी अंगद जाम्मत जी और अन्यवीर सागर तक पर आपहुँचे हैं जाम्मत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और बे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डालकर पवण वेक से उठकर सागर पार करने को निकल पढ़ते हैं मार्ग में उन्हे सुरसा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुई श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकीनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकीनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुष्छिका की मारी लंकी निधरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई हनुमान के हाथों मर की मुक्ती उसने पाई है लंका भीतर हनुमत आए अखियां फिर चोंधाई है सिया मा का पता न पाए सिया मा का पता न पाए तैरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है लामायन में समसे सुंगत भूंगतो सुंगर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती सत्य जानने हे तू वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते ही दोनों में मैत्री हो जाती है और वहीं से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राफ्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुंत्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वातसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है सीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन प्रोध में आ जाते हैं तेल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँछ में आगती लगवाई हनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका चलवाई गुंज रहा लंका में देखो हाँ गुंज रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सब से सुन्दक पुन तो सुन्दर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विवीशन की कुटिया को छोड़ सारी लंका जलकर राख बना दिया समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सनमुख फिराते हुए और निशानी स्वरूप उनकी चूडा मनी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोटाते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभू की सेना सागर तट पर आप पहुची है कीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्री राम ने अगनिवान फिर अपने धनुश पर ठाताना शमा मांग ली सागर ने और ये उपाए थे पत लाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू को बंधवाए शिला तैर गई सागर में शिला तैर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तो सुन्दर कान है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर से तू बांध राम से ना लंका तटपरा पहुँची रामन का भाई विबीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्षमन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंघोर भयंकर योध्धुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्षमन जी को मुर्चित कर दिया विबीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुषेण को लियाए वैद्य जी के बताय नुसार श्री हनुमान जी पवन वेग से उड़कर हिमालय परवत श्रंकला से संजीवन भूटी वाला त्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्षमन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आशू वक्त और भगवान के आखों आये थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणबान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तुन तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावण और राम जी के बीच घंगोर युद्धु हुआ भक्तों और रावण का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योध्धाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में धीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रत्नों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे देखता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोध्वे विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भर आई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सबको करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणदान है रामायन में सबसे सुन्दे झालाओं की लीलाओं लाम पस्ते राम पस्ते आंट रंग लाई